Hello friends, welcome to Sandeep Agarmor tutorial. दोस्तों, इस video में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप geyser के साथ टाइमर के कनेक्शन करके उसे स्मार्ट डिवाइस में कन्वर्ट कर सकते हैं और ऑटोमेटिकली आप अपने geyser को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। यह digital timer का बॉक्स आप लोग देख रहे होंगे, तो इसे हम लोग ओपन कर लेते हैं और ओपन करके इसे देखते हैं। इसमें बॉक्स में भी आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नज़र आ जाती है। चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर इसमें हमें ये एक मैनुअल मिल जाता है। इस मैनुअल के बारे में मैं आपको बताऊंगा। इसे अभी रख देते हैं साइड में। सबसे पहले हम डिवाइस देख लेते हैं। तो ये डिवाइस आप देख रहे होंगे काफ़ी लाइट वेट और स्मॉल है साइज़ में, जिसे आसानी से हम किसी भी DIN rail पर इंस्टॉल कर सकते हैं। DIN rail वही होती है जिस पर हम MCB को इंस्टॉल किए जाते हैं। ये स्टील की एक चैनल होती है, ठीक है। तो इसे देखें आप, हम लोग इसे ओपन कर लेते हैं इसके फ्रंट विंडो को। तो यहाँ पर आपको डिजिटल क्लॉक दी नज़र आती है, तो ये काफ़ी अच्छा लुक में नज़र आता है। इसमें क्लॉक भी होती है, साथ ही साथ यहाँ से आपको इसकी विभिन्न सेटिंग दी जाती है। ऑटो मैनुअल जिस पर भी मोड पर है वह भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा विभिन्न सेटिंग के लिए यहाँ पर कीज़, यहाँ पर बटन दी होती हैं। तो इसकी सेटिंग किस तरह से करना है ये भी हम आपको बताएंगे। तो चलिए अब मैनुअल के बारे में मैं बात कर लेता हूँ। दोस्तों, यदि आप इस digital timer को परचेज़ करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Amazon की लिंक दी हुई है, जहां से आप इस प्रोडक्ट को परचेज़ कर सकते हैं। ये आप स्क्रीन पर मैनुअल देख रहे हैं। अब इसकी रेटिंग्स की बात की जाए और इसके टेक्निकल डाटा की बात यदि की जाए तो इसे हम resistive load को कंट्रोल करने के लिए यूज़ करते हैं। resistive load, इसमें 16 एम्पियर की रेटिंग तक का resistive load ऑन ऑफ किया जा सकता है। यदि लेगिंग लोड आप इससे कंट्रोल करना चाह रहे हैं, लेगिंग लोड जैसे कि मोटर वगैरह को आप इसकी सहायता से ऑन ऑफ करना चाह रहे हैं तो आप 10 एम्पियर तक की मोटर को इसकी सहायता से ऑन ऑफ कर सकते हैं। वहीं यदि लैंप लोड आप इसकी सहायता से ऑन ऑफ करना चाहते हैं तो आप 2000 वाट तक के लैंप को इसकी सहायता से ऑन ऑफ कर सकते हैं। resistive load के अंतर्गत जैसे कि heater होते हैं, heater वगैरह या geyser जो है वह खुद भी एक resistive load के अंतर्गत ही आता है। इस टाइमर के अंदर ही आपको एक लिथियम आयन बैटरी मिल जाती है, जिसकी सहायता से आप जो भी प्रोग्राम इसमें सेव करते हैं तो वह प्रोग्राम अगर पावर कट हो जाता है तब भी इसमें प्रोग्राम सेव रहते हैं और आपको दोबारा से इसमें किसी प्रकार के प्रोग्राम सेव करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो इसकी जो लिथियम आयन बैटरी है उसकी लाइफ 3 साल की होती है। इसकी हम फ्रंट विंडो को खोल लेते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे इसकी जो डिजिटल क्लॉक है, डिजिटल क्लॉक यहाँ पर आपको नज़र आती है। उसमें क्या प्रोग्राम्स हैं वह प्रोग्राम भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर वीक वगैरह आपको ऊपर नज़र आ जाते हैं। तो इसकी इसमें प्रोग्रामिंग का यह बटन आपको नज़र आ रहा होगा, इसकी सहायता से हम यहाँ पर इस टाइमर में 16 ऑन ऑफ ऑपरेशन के प्रोग्राम सेव कर सकते हैं। यानी कि आप लोड को यदि 1 मिनट के लिए ऑन रखना चाहते हैं और 1 मिनट बाद ऑफ रखना चाहते हैं तो वो भी यहाँ से आप प्रोग्राम इसमें कर सकते हैं। इसी तरह से आप यदि चाहते हैं कि आपका जो लोड है वह 1 वीक बाद जो है ऑफ हो या ऑन हो, तो वह भी आप इस प्रोग्रामिंग बटन की सहायता से, इस टाइमर की सहायता से प्रोग्राम कर सकते हैं। इससे पहले कि मैं आपको इसके पूरे प्रोग्रामिंग्स करना सिखाऊं, इसे किस तरह से सेट करना है वह सिखाऊं, सबसे पहले हम इस टाइमर के साथ एक geyser को आपको ऑपरेट करके बता देते हैं। चलिए सबसे पहले हम इस digital timer के कनेक्शन समझ लेते हैं, उसके बाद इसे हम प्रैक्टिकली कनेक्शन करेंगे। तो कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये जो एक जो सप्लाई है हमारी, एक जो 15 एम्पियर की सप्लाई होती है, उस सप्लाई से हम ये बोर्ड से दो वायर लेकर के आएंगे, इसे प्लग टॉप को लगा देंगे सप्लाई में, और इससे जो दो वायर आ रहे हैं तो जो फेज़ वाला वायर होता है उस फेज़ वाले वायर को हम यहाँ चौथे नंबर के पॉइंट पर कनेक्ट कर देते हैं। इसके अलावा जो दूसरा वायर होता है, इस दूसरे वायर को यानी न्यूट्रल को डायरेक्ट हम जो भी डिवाइस आप ऑपरेट कर रहे हो, जैसे geyser यदि ऑपरेट कर रहे हैं तो हम डायरेक्ट geyser में दे देंगे, और geyser का जो दूसरा पॉइंट होगा, geyser का जो फेज़ होगा, उस फेज़ को हम पाँचवें नंबर पर कनेक्ट करेंगे। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ चौथे और पाँचवें नंबर पे कनेक्शन हो जाएंगे, और एक वायर जो है वह न्यूट्रल वाला वो geyser को हम डायरेक्ट सप्लाई से देंगे, डायरेक्ट जो है बोर्ड से आ रहा है वो हम न्यूट्रल geyser को दे देंगे। अब इसके बाद बचते हैं ऊपर के टर्मिनल। तो ये जो ऊपर के टर्मिनल हैं, इन ऊपर के टर्मिनल पर हम बोर्ड से ही अलग वायर लेकर के आएंगे फेज़ और न्यूट्रल के, और उन्हें यहाँ पर ये जो टर्मिनल्स दिए हुए हैं इन दोनों टर्मिनल्स पर हम लगा देंगे। तो इस तरह से ये जो सप्लाई है ये हमारे इस टाइमर के लिए सप्लाई का काम करेगी, और जो नीचे वाले टर्मिनल है ये geyser के लिए काम करेंगे। यदि आप चाहें तो यहीं से जो फेज़ आ रहा है यहीं से लोड को भी फेज़ दे सकते हैं, इन दोनों फेज़ को कॉमन भी कर सकते हैं। ये हेवेल्स का 2000 वाट का हमारा geyser है। इस geyser को हम आपको जो digital timer हमने दिखाया है उसके साथ कनेक्शन करके हम यहाँ पर उसे ऑपरेट करके आपको दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने कनेक्शन इसके कंप्लीट कर लिए हैं। ये आप देख रहे होंगे कि ये हमारी पावर सप्लाई है। यहाँ पर जो बोर्ड की सप्लाई है वो आ रही है, यहाँ पर 15 एम्पियर की सप्लाई है। ये पावर बोर्ड है, यहाँ से हमने सप्लाई लेकर के गए हैं। ये दो वायर्स जो है फेज़ और न्यूट्रल के आप देख रहे होंगे, ये यहाँ पर हमने जो industrial timer होता है इसमें जो सप्लाई आती है उस पर कनेक्शन कर दिया हमने यहाँ पर न्यूट्रल और फेज़ का। अब इसके बाद मैंने आपको बताया था कि आप चाहें तो यहीं से जो न्यू फेज़ है उसको कॉमन ले जा सकते हैं नीचे की तरफ। तो यहाँ देखिए हमने इसमें यहीं पर नीचे हमने कॉमन एक फेज़ लेकर के आ गए हैं, ये 4 नंबर पॉइंट पर है। अब यहाँ से जो 5वें नंबर का पॉइंट होता है, यहाँ 5 लिखा हुआ देखेंगे आप, तो ये जो 5वें नंबर है, इस 5वें नंबर के टर्मिनल से हमने जो फेज़ लेकर के गए हैं वो हमने geyser को प्रोवाइड किया है, यहाँ देख रहे होंगे आप। फिर जो geyser का न्यूट्रल बचता है तो इस न्यूट्रल को हम जो सप्लाई का न्यूट्रल आ रहा था ऊपर, वहीं पर इस industrial timer में हमने न्यूट्रल को जोड़ दिया है, कनेक्शन कर दिया है। अब इसके बाद चलिए हम इसे ऑपरेट करके आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले मैं इसकी केप खोल लेता हूँ, जो फ्रंट विंडो है, ताकि आप इसे देख सकें। तो यहाँ पर हमने इसकी सेटिंग इस तरह से की है कि यह 1 मिनट के लिए ऑन रहेगा और उसके बाद 1 मिनट बाद बंद हो जाएगा। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको इसे ऑटोमेटिकली ऑन ऑफ करके बताऊं, मैं इसमें यहाँ पर आपको इसे मैनुअली ऑपरेट करके बताऊंगा। यदि आप इसे मैनुअली ऑपरेट करना चाहते हैं तो आप इसे मैनुअल बटन को प्रेस करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप ये सप्लाई को ऑन कर दें। जो मेन सप्लाई है इसे हमने ऑन कर दिया है। अब इसके बाद हम यहाँ पर मैनुअल बटन को प्रेस करेंगे। ये देखिए मैनुअल आपको लिखा हुआ यहाँ पर नज़र आ रहा होगा, इंग्लिश में यहाँ मैनुअल लिखा हुआ है। जो सबसे बड़ा जो स्विच होता है, ये सबसे बड़ा जो बटन होता है, इस पर मैनुअल लिखा होता है। इसे हम प्रेस कर देते हैं और इसे हम जैसे ही प्रेस करते हैं, तो आप देख रहे हैं कि जो geyser है वह ऑन हो चुका है। geyser का टेम्परेचर पानी का 32 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो चलिए इसे हम बंद करके आपको बता देते हैं। तो चूंकि हमने इसमें अभी प्रोग्राम जो है सेट किया हुआ है, लेकिन हम मैनुअल इसे ऑपरेट कर रहे हैं, तो इसीलिए ऑटोमेटिकली ये ऑफ नहीं होगा। अब हम जैसे ही इसे प्रेस करते हैं मैनुअल बटन को, तो देखें आप कि geyser भी ऑफ हो चुका है। geyser पर आप एक बार देखेंगे तो ये geyser भी ऑफ हो चुका है। यहाँ पर अब आपको स्क्रीन पर कोई भी टेम्परेचर नहीं बता रहा है। तो अब इसे हम प्रोग्राम पर स्विच करते हैं। तो दोस्तों देखिए इसमें हम प्रोग्राम देख लेते हैं कि सबसे पहला प्रोग्राम हमने जो इसमें इंटर किया है वह 3:04 पर जो geyser है उसको ऑन कर देगा, और दूसरा जो प्रोग्राम है वह 3:05 पर इस geyser को ऑफ कर देगा। तो इस तरह से एक ऑन ऑफ ऑपरेशन जो है इसको हम एक प्रोग्राम मानते हैं। तो इसके लिए अब सबसे पहले हम सप्लाई को ऑन कर देते हैं बोर्ड से, और बोर्ड से सप्लाई ऑन हो चुकी है। अब इसके बाद देखेंगे आप कि अभी 35 सेकंड हुए हैं, 36 सेकंड ऊपर हुए हैं। अब जैसे ही ये 4 पर आएगा, 4 मिनट होंगे जैसे ही 3 बजकर, वैसे ही geyser ऑन हो जाएगा।
तो देखें आप कि जैसे ही 3:04 हुए वैसे ही जो टाइमर था वह ऑन हो चुका है और उसने geyser को भी ऑन कर दिया है। तो हमें मैनुअली किसी भी बटन को प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ी और ऑटोमेटिकली जो टाइमर था उसने हमारे लोड को ऑन कर दिया और यहाँ पर रेड इंडिकेटर भी इसमें आपको ग्लो करते हुए नज़र आने लगेगा। अब देखिए जैसे ही 3:05 होंगे वैसे ही ऑटोमेटिकली लोड को यह टाइमर बंद कर देगा। तो देखिए आप दोस्तों, हमारा लोड जो है वह इस टाइमर की सहायता से बंद हो चुका है। आप देखेंगे स्क्रीन पर भी geyser जो है वह बंद हो चुका है। तो इस तरह से इस टाइमर की सहायता से आप resistive load, लेगिंग लोड और लैंप लोड तीनों लोड को कंट्रोल कर सकते हैं। अभी हमने यहाँ पर जो हमारा geyser था वह resistive load था, उसे हमने कंट्रोल करके आपको दिखाया। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि इस टाइमर में प्रोग्राम कैसे एंटर किए जाते हैं या इसमें किस तरह से इसमें सेटिंग्स सेव की जाती है। तो सबसे पहले जैसे ही आपको ये डिवाइस मिलती है तो आपको चेक करना है कि यहाँ पर आपको क्लॉक नज़र आ रही है या नहीं, यानी कि इस क्लॉक में कोई टाइमिंग वगैरह दिख रही है अथवा नहीं। अगर यहाँ पर कोई टाइमिंग नहीं दिख रही है तो सबसे पहले आप इस टाइमर की जो सप्लाई है ऊपर की तरफ यहाँ पर जो सप्लाई के कनेक्शंस हैं यहाँ पर आप इसे इनपुट देंगे, इसे बोर्ड से कनेक्ट करेंगे और कुछ देर के लिए इसे चार्ज होने देंगे। जब थोड़ी देर बाद ये चार्ज हो जाएगा तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली क्लॉक जो है वह ऑन हो जाती है। यदि ऑन नहीं होती है तब आप रीसेट बटन प्रेस करके पुश करके देख सकते हैं। यहाँ पर आप रीसेट बटन होता है, इस रीसेट बटन को पुश कर सकते हैं। तो इस तरह से ये फर्स्ट टाइम में आपको टाइमर को चार्ज करना होता है। यदि मान लीजिए ये जो टाइमर है इसमें यदि क्लॉक ऑलरेडी पहले से ही यहाँ पर आपको कुछ सेट वैल्यू पर मिलती है तब आप इसे रीसेट करने के लिए, यानी कि जो अभी एक्चुअल टाइमिंग्स हैं उसे सेट करने के लिए आप इस रीसेट बटन को पुश कर सकते हैं। यहाँ से रीसेट बटन को हम पुश कर देंगे तो आप देखेंगे कि ये रीसेट हो जाता है और इसमें सारी क्लॉक वैल्यू जो है वह ज़ीरो हो जाती है। अब सबसे पहले चलिए हम आपको क्लॉक सेट करना बताते हैं, क्लॉक किस तरह से सेट की जाती है। इसके लिए आप यह क्लॉक बटन जो आपको नज़र आ रही है इसे होल्ड करके रखेंगे और जो टाइमिंग है तो सबसे पहले मंथ को आप जो डे है आपका वो डे को सिलेक्ट कर लीजिए। आप यहाँ डी बटन, ये डी प्लस है यानी कि यहाँ से डे हम बढ़ाते जाएंगे। जैसे मान लीजिए कि आज रविवार है तो हम यहाँ पर जाएंगे, इसे संडे पर चले जाते हैं और संडे पे जाने के बाद ये हमने डे सेट कर दिया है। अब आप और सेट कर लीजिए। तो अब घंटे को सेट करने के लिए भी हम जो क्लॉक बटन है उसे होल्ड करके ही रखेंगे। जब तक क्लॉक की पूरी सेटिंग नहीं हो जाती है आपको क्लॉक बटन को होल्ड करके ही रखना है। तो जो आवर्स हैं वो सेट कर लेते हैं हम। इसके लिए और बटन को प्रेस करते जाते हैं।
तो देखें इस तरह से हमने इसमें आवर्स जो है घंटे सेट कर लिए। अब मिनट यदि आप सेट करना चाहते हैं तो मिनट की वैल्यू भी आप ये जो बगल में M+ button दिया हुआ है इसकी सहायता से आप मिनट्स को भी जो है यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हम क्लॉक को बहुत ही आसानी से सेट कर सकते हैं। अब यदि आप इसमें कोई प्रोग्राम इंटर करना चाहते हैं, यानी कि जैसे उदाहरण के तौर पर यदि मान लीजिए आप मंडे को इस स्विच को 12 बजे ऑन करना चाहते हैं, जो भी डिवाइस इसके साथ लगी हुई है उसे ऑन करना चाहते हैं, तो आप जो प्रोग्राम बटन है इसे पुश करेंगे। फर्स्ट टाइम प्रोग्राम बटन को हम पुश करते हैं। पुश करने के बाद हम इसे जैसे ऑन या ऑफ जिसके लिए भी आप सेट करना चाहते हैं तो वो आप इसमें सेट। अब यदि आप इसमें डिवाइस को ऑन करने का प्रोग्राम सेट करना चाहते हैं तो जिस पुश बटन के सामने P लिखा हुआ आपको नज़र आ रहा है, इस बटन को आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर 1 ऑन लिखा हुआ आपको इसमें जो डिस्प्ले है दिखेगा। इसका मतलब होता है कि ये फर्स्ट ऑन का प्रोग्राम आप इसमें अभी इंटर कर सकते हैं। आप इसे दोबारा से प्रेस करें तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ का प्रोग्राम भी आप इसमें इंटर कर सकते हैं, यानी कि लोड ऑन होने के बाद कब ऑफ होगा वह भी आप इसमें प्रोग्राम कर सकते हैं। तो इस तरह से एक ऑन और ऑफ का प्रोग्राम जो है उसका कॉम्बिनेशन मिलाकर हम इसमें 1 सेटिंग कहते हैं। तो इस तरह से आप 16 सेटिंग्स इसमें ऑन ऑफ की कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसमें जैसे मान लीजिए ये 1 ऑन का प्रोग्राम सेट करना चाहते हैं तो आप इसमें जब 1 ऑन लिखा हुआ आ रहा है तो सबसे पहले आप इसे डे सिलेक्ट करिए। अब आप डे सिलेक्ट जैसे ही करते हैं तो आपको यहाँ पर नज़र आएगा कि पूरा जो वीक है, पूरे वीक डेज जो हैं यहाँ पर लिखे हुए आपको नज़र आएंगे। तो मान लीजिए आप इस तरह से प्रोग्राम करना चाहते हैं कि आपका लोड वीक के हर डे ऑन हो, तो आपको यहाँ अलग अलग प्रोग्राम नहीं करना है। अब बस जब जैसे ही आपको यहाँ पूरा वीक डेज लिखे हुए नज़र आए, बस आप यहाँ पर क्लॉक की सेटिंग डाल दीजिए और आपका जो प्रोग्राम है वो सेट हो जाता है। जैसे उदाहरण के तौर पर हम इसे मान लीजिए जो रात को 1 बजे इसे ऑन करना चाहते हैं तो ये इसे आप 1 प्रेस करके छोड़ दीजिए, या 1 बज कर के 1 मिनट पर आप लोड को ऑन करना चाहते हैं तो ये जो मिनट वाली बटन है इस मिनट बटन से हम मिनट भी यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इसमें घंटे और मिनट में आप अपने लोड के ऑन होने की सेटिंग को एडजस्ट कर सकते हैं। अब मान लीजिए आप इसे ऑफ करने के लिए सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर 1 ऑफ दबाएंगे, डे सिलेक्ट करेंगे, सभी डे हमें ऑन करना ऑफ करना है लोड को, तो यहाँ पर इसको एक ही बार प्रेस करेंगे डी को। फिर उसके बाद हमने यहाँ 1:01 पर लोड को ऑन किया था, मान लीजिए 1:04 पर हम लोड को बंद करना चाहते हैं तो ये हमारा एक प्रोग्राम यहाँ पर सेट हो जाता है। अब आप प्रोग्राम को दोबारा से क्लिक करें, अब दूसरे प्रोग्राम को आप इंटर कर सकते हैं। फर्स्ट प्रोग्राम सेट करने के बाद आप सेकंड प्रोग्राम भी सेट कर सकते हैं। बस प्रोग्राम सेट करते समय आपको इतना ही ध्यान रखना है कि क्रॉस सेटिंग आपको नहीं करना है। जैसे मान लीजिए मंडे को आप 10 बजे लोड ऑन कर रहे हैं और 10:30 बजे ऑफ कर रहे हैं, तो आप सेकंड सेटिंग इस तरह की नहीं कर सकते कि आप मंडे के दिन ही 10:10 पर लोड को ऑन करें और 10:40 पर उसे ऑफ कर दें। तो इस तरह की जो सेम पीरियड के लिए आप जो सेटिंग्स हैं वह नहीं कर सकते हैं। तो बस यही आपको इसमें ध्यान रखना है। इसके अलावा यदि आप मैनुअली ऑपरेट करना चाहते हैं लोड को, आप सेट इस टाइमर की सहायता से यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आपको कनेक्शन निकालने की ज़रूरत नहीं है। आप केवल मैनुअल बटन को ही प्रेस करके लोड को मैनुअल ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो इस तरह से इस टाइमर की सहायता से आप अपने लोड को या geyser को या जो भी डिवाइस आप यूज़ करना चाह रहे हैं उसे स्मार्ट डिवाइस में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से जैसे मान लीजिए आपका शेड्यूल निश्चित है, आप एक निश्चित समय पर तैयार होते हैं, पानी गर्म करते हैं और रोज़ रोज़ आपको मैनुअली geyser ऑन करना पड़ता है, तो ऐसे समय में आप इस टाइमर की सहायता से रोज़ रोज़ geyser को ऑन करने और ऑफ करने की झंझट से छुटकारा पा सकते हैं और इस टाइमर का आसानी से यूज़ कर सकते हैं। यदि आप इस टाइमर को परचेस करना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक से जाकर के इस डिवाइस को परचेस कर सकते हैं। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching and don't forget to subscribe us.